Assalamu alaikum, my name is Sakheena and today we will learn Park Study, Park Study of Synthboard. आज हम पढ़ेंगे Marshall Law of 1969 और इसे ऐसे भी कहा जाता है Second Marshall Law क्योंकि First Marshall Law पहले मैं आप लोगों को थोड़ा बहुत इंट्रोड़क्शन दे देती हूं उस टापिक के बारे में ताकि आप लोगों पूरा जो टापिक है आप उसे एजी ली कवर अप कर सकें और यह आप लोगों ने लाजमी सुनना है अधर वाइस आप लोगों को नोट्स जो हैं मैंने बनाए हूँ हैं वो आप लोगों को इस तरह समझ नहीं आएंगे अगर पूरी बात सुनेंगे तो आप लोगो MCQ भी आप लोगों एजी ली सॉल्फ कर सकते हैं अब हमने सबसे पहले थोड़ा समझना होगा अब सबसे पहले आप लोगों को याद रखनी है कि 1958 मैं सबसे पहले मार्शाल्ला हुआ था ठीक है तो वो मार्शाल्ला किसने किया था इसमें जो है मुहमद अयूब खान जो है उनका रूल हुआ था ठीक है अब जो है 1958 अब य मार्शालला लेकिन यह जो है डिसकस करना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसी पॉइंट से दूसरा पॉइंट रिलेटिड है इसलिए मैंने इसके बारे में बात की अब जब यह मार्शालला हुआ था तो इसकी वजह से 1960 से लेकर 1962-1965 ठीक है 1962-1965 पाकिस्तान की कंडिशन के अग गुड थी ठीक है जिस्ट बिकोज ओव मार्शालला कि मार्शालला में बहुत ज्यादा स्ट्रिक रूल्स होते हैं अब उसके बाद बात करते हैं कि आग ऐसा क्या हुआ कि फिर से दुबारा मार्शालला करना पड़ा अब 1965 में जंग हुई थी वार हुई अब आप लोगों पता है जंग में कितना नुकसान होता है कितना लोस होता है लोगों का और जिसकी वज़ाए से पाकिस्तान की कंडिशन बहुत ज़्यादा खराब होगी लेकिन फिर भी जंग वगरा हुई पाकिस्तान इंडिया की और पाकिस्तान इंडिया की जंग में हुआ यू था कि जं हुआ जूवग आप लोग आप लो जो आप लोगों ने जंग व्गरा की हैं तो आप लोग ऐसे करें जिस के हिस düşünिये के पहले ही जो हिस्से थे वही रहें अब ना रहें जल्त कि जंक बाज हैं वही हैं जो खरें पहले थें यह मुहाइदा हुआ उसमें जो है, हुआ यूँ था, कि आयूब खान, क्यों आयूब खान का रूल चल रहा था, तो आयूब खान ने क्या का, इस पे टिक लगा दिया, यानि कि साइन कर दिया भाई अपना, कि हाँ भाई मैं राजी हूँ इस मुहाइदे पे, इस बात पर सबसे बड़ा इशू ज यह ने हैं जो हैं, बहुत बड़े लीडर थे, इसमें के दौरान और भी लीडर आए थे, और भी मोटिविशनल स्पीकर आ थे और भी ऐसे पार्टी के यानि के मेंबर्स आई थे बट इन्हें कहा जाता है ये तो लीडर्स के भी लीडर्स थे और इन्हें बहुत जदा ग्रेट इंपॉटन्स थी पॉलिटिक्स में तो जुर्फकार अली भुटो की अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा कि अयूब खान ने गलत किया है हमें हमारे हिसे में और जादा शहर आ गए थे आपने क्यों साइन किया ये वो तो यहीं से बात सारी शुरू ही और 1967 में आब अलसन याद ना करें लेकिन आप लोगोंने बाता याद रखनी है कि पाकिस्तान पिपल्स पार्टी यहीं से इसकी शरुआत हुई थी पाकिस्तान पिपल्स पार्टी बनी और पिर जलसे वगरा निकले जनूस वगरा निकले और जिसकी वज़ा से अयूब खान को कहे दिया गया कि यू हैफ टू भई आप ने गलत किया हमारे साथ, हमारे मुलक के साथ, अब ये सारी बात हुई, अब आप लोगों ने, मैं आप लोगों को बता हूँ, जो जो डेट साप लोगों ने याद रखनी है, एक तो ये अपने ने पड़ी होगी, ठीक है, और ये बात अपने ने हुई 1965 में, तो पाकसान की कंडिशन और भी जादा खराब हो गई, तो उसके नतीजे में हुआ यू था, कि 26 मार्च, ये डेट आप लोगों ने याद रखनी है, ये मैंने नोर्स में भी मेंशन की है, तो आप लोग याद कर लेंगे, तो 1969 में, जो है, अयूब खान ने याद खान को, ठीक है, अब याद खान भी कहा है, जनरल याद खान जो है, वो कमांडर इंचीफ हो गए, यानि के आर्मी में सबसे बड़े जैसे ही, आयूब खान ने ये सरा किया था, इन दे सेम वे याद खान ने भी किया, लेगिन याद खान ने जब इनका दोर आया, त तो उनको कुछ चेंज किया जाए, तो याया खान ने अपने जो डूल्स रेगलेशन जब मार्शल ला किया, तो उस मार्शल ला में कुछ चेंजिंग की, जिसे नाम दिया जाता है, LFO, यानि कि, लीग, LFO, ठीक है, लीगल फ्रेम वर्क और, ठीक है, ये भी मैं आप लोग डिक हो, अपने नोर्स में ये बात भी मैंने लिकी है, ये भी मैंने लिकी है, तो यह चीज़े जो है, मैंने नॉलिज के लिए बताने के लिए क्योंके, यह चीज़े मैंने नोर्स में में की, लेकि ये पूरी स्टुरी है, तो या अप लोग המש atenção, आप लोगोगों, जो 1965 में तो उसकी उस जरान पाकिसान की कंडिशन और ज़्यदा खराब हो गई थी तो लास्ट अप्शन हमारे पास मार्शल ला बचा था इसलिए मार्शल ला किया गया था तो आई हो अप सो अप लोगों यहां तक समझ आ गया होगा तो अब हम नोर्स की तरफ बढ़ते हैं और नोर्स से हम लोग इसे समझने की कोशिश करते हैं मार्शल लाफ 1969 यह बहुत अधा शॉर्ट टापिक है तो अब हम इसे पढ़ते हैं अब 26 मार्श 1969 कमांडरा इंचीफ अयूप खान रिजाइन अब 26 मार्श 1969 मैंने आप लोगों को बताया भी था थोड़ी देर पहले 26 मार्श 1969 को अयूप खान जो है उन्होंने रिजाइन दे दिया क्योंकि इतनी सारे इशू हो गए थे तो उनके पास यही ऑप्शन बचाता रिजाइन देने का और सारी अपनी पावर जो है वो यहाया खान को दे दी और वो भी कमांडरा इंचीफ बन गए वही बात आ गए जो मैंने आप लोगो का बताई और वो कमांडरा इंचीफ बन गए उस वक्त और उन्होंने एक कॉंसिटूशनल फॉर्मूला दिया मैंने पिछली काफी वीडियो में कॉंसिटूशन वर्ट एक्स्प्लेंड किया कॉंसिटूशन का मतलब होता है ला, कानून और पिछली वीडियो में इसकी डेफिनेशन वगए भी आप लोगो के साथ शेयर की थी एक फॉर्मूला वगएरा किया कि जितने भी यानि के मार्शल ला हम लोग करेंगे कुछ भी करेंगे सेट अप तो वो LFO के मताबिक होगा फीक है, अब LFO, Legal Framework Order, मैंने आप लोगो बता है ता, लगि मैंने आपको कहा था, मैं नोट्स में बता हूँगी, वो यही बात है कि उनका जितना भी constitutional plan होगा, वो Legal Framework Order के मताबिक होगा The Marshal Allah accepted the following demands, और Marshal Allah में ये सारे जो points हैं, वो accept हुए थे, अब हम उनको पढ़ते हैं He ended one unit scheme, the province of West Pakistan introduced by Ayub Khan and divided into four provinces, Punjab, Sindh and WFP and Balochistan अब हम लोगों ने ये बार discuss करनी है, कि 1958 में जो Marshal Allah हुआ था, Ayub Khan ने किया था, तो उन्होंने पूरे मुल्ग को एक unit में कर दिया था एक unit, इनके एक West Pakistan कर दिया, लेकिन जब इनका, यानि के, याया खान का Marshal Allah आया, Marshal Allah of 1969 तो इन्होंने प्रोवेंस को वापिस one unit से four province में कर दिया, जो है Sindh, Punjab, Balochistan और NWFP अब हम आगे परते हैं, अगले point की तरफ, अब बुक में ये second point है, ठीक है He also announced that seats will be directly proportional to the population और इन्होंने ये बात भी बताई थी, कि जितनी population होगी, जिस city में, जिस village में, जिस तरह भी, तो जितनी उतनी उनको seat मिलेंगी यानि कि उतने वोज़दा वोट दे सकते हैं, और एसी मार्शल लाब में elections वगेरा भी हुए थे, अभी वो भी समझते हैं कैसे और इनके जो elections हुए थे, उनने clear election का जाता है, यानि कि साफ शफाफ election हुए थे, और इन्होंने जो election के लिए का था, कि एक इनसान सिर्फ एक वोट दे सकता है और इन्होंने democratic system भी explain किया था, और यह democratic system ही है, जो मैंने आप लोगों को बताया है अब आप लोगों को, मैं आप लोगों को एक बात बता हूँ, कि आप लोगों की बुक में जो first point लिखा हुआ हुआ है, वो लिखा हुआ है, restoration of parliamentary system शायद आप लोगों को parliamentary system पता हो तो valent good, लेकिन जिनकों नहीं पता मैं उन लोगों को बता देती हूँ, सबसे पहले आप लोगों को समझना होगा बहना क्योंकि नोर्स में बहुत जादा easy wording लिखी है parliamentary system पार्लिमेंटर सिस्ट्रम अबसम जो हता जो अवाम अपने नुमाइनदे खुद चुनती है, खुद पसंद करती है जैसे कोई वजीरादम सिलेक्ट होता है तो वो किसके वज़ा से होता है अवाम की वज़ा से होता है चुम्कि अवाम वज़ा सिलेक्ट करती है तो यह क्या एक पार्लिमेंटिस सिस्ट्रम हो है तो पार्लिमेंटिस सिस्ट्रम का जो बुनियाद जो है वो भी इसी मार्शल ला में हुआ था और इसी को पार्लिमेंटर सिस्टम को मैंने इजी वर्डिंग में समझाने के लिए मैंने यहाँ पर वर्ड यूज किया है इलेक्शन ठीक है तो जब आप खोलें तो आप लोगों यह पॉइंट अगर डिफिकल्ड लगे तो मैंने आप लोगों वो भी बता दिया अब आप लोगों ने यह भी याद रखनी है बात कि 1970 में दिसम्बर 1970 में जो है इलेक्शन वगरा हुए थे और इसके अंदर 63 चोटी बड़े जो उनकी पार्टी थी उनके उनके गुरुप बना लिए और उनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्टी आती हैं वो तीन आती हैं और वो है कॉन्वेंशन, कॉंसिल एंड कयाम लीग यह तीन आती हैं और इनके इलावा भी बहुत सारे गुरुप थे बहुत सारे पार्टी से जन्होंने हिसा लिया था और जिनके अंदर आती हैं नेशनल अवामी पार्टी और इसके इलावा पाकिसान प्यूपल्स पार्टी अवामी लीग जमित अलमा इसलाम पार्टी और इसके इलावा कर लें इसलिए मैंने इन पॉइंट्स को नहीं लिखा वैसे भी शॉर्ट है तो यह जो टॉपिक यह यहीं पर खतम होता है मिलते हैं नेक्स टॉपिक में थैंक्स फॉर यॉर टाइम